नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। EPS 95 pension धारकों, आपकी पेंशन ईपीएस से जुड़ी अभी अभी की यहाँ पर बहुत बड़ी गुड न्यूज़ बताई जा रही है। पेंशन को लेकर ताज़ा अपडेट, अब EPFO की पेंशन की लिमिट है यहाँ पर आपका वेतन लिमिट, उसको लेकर अपडेट मिला कि पच्चीस हज़ार रुपये का होगा वेतन लिमिट। तो इसकी आखिरी पूरी सच्चाई क्या है, नए पेंशन के वेतन लिमिट को लेकर यहाँ पर पेंशन धारकों के लिए नया लिस्ट भी जारी हो चुका है। उस लिस्ट के अनुसार कितना आपको पेंशन मिलेगा, कितना आपके लिए नया वेतन लिमिट सरकार लागू करेगी, तो आज के सब वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। तो अब आपकी प्रतिमाह जो पेंशन है वो कितनी होगी, एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके सरकार ने पेंशन की राशि को लेकर क्या नया ऐलान किया है। तो मोदी कैबिनेट की बैठक से पेंशन धारक है उनके पेंशन के प्रस्ताव से जुड़ी यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है कि नया ईपीएस का लिस्ट जारी हो चुका है। अब इतनी आपकी प्रतिमाह पेंशन बढ़ेगी। तो पेंशन धारक उनके लिए यहाँ पर सरकार ने पेंशन धारकों को दीपावली पर बहुत बड़ा गिफ्ट दिया है। पेंशन के रूप में यहाँ पर आपको एक हज़ार रुपये की जगह नई पेंशन के साथ में यहाँ पर नए लाभों को लेकर भी यहाँ पर बहुत बड़ा फैसला किया कि नई पेंशन आपको जो एक हज़ार रुपये की मिलती है उस जगह अब नई पेंशन कितनी मिलेगी और साथ में आपको अन्य लाभ कौन कौन से देखने को मिलेंगे। तो आज के सब वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। तो आप सभी पेंशन धारकों की मिनिमम पेंशन जो आपकी उसी राशि को बढ़ा करके सरकार कितना लागू करेगी, तो आज के सब वीडियो के अंदर इसी के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप इसी चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को जरूर दबा दे ताकि आपको आने वाली इस प्रकार की महत्वपूर्ण ताजा अपडेट देखने को मिलती रहे। तो यहाँ पर वित्त मंत्रालय का जो पेंशन धारकों के पेंशन के प्रस्ताव को लेकर नया फैसला किया हुआ है, जो पेंशन भोगियों को आश्वासन दिया था वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की यहाँ पर आपकी जो पेंशन की राशि है उसे सरकार बढ़ाएगी और आपके लिए आवश्यक सरकार कदम उठाएगी पेंशन को लेकर। तो यहाँ पर अब आपकी पेंशन कितनी बढ़ेगी और कौन से आवश्यक कदम पेंशन को लेकर उठाए गए हैं और उठाने को लेकर यहाँ पर चर्चा की जा रही है कि पेंशन को लेकर क्या आवश्यक कदम उठाएगी सरकार, सरकार से क्या नई चेतावनी मिली है पेंशन धारकों के लिए, उनको जानेंगे आज किस वीडियो में। तो पेंशन की बढ़ोतरी से जुड़ी इस तरह की जानकारी आ चुकी है कैबिनेट की बैठक से कि आपका वेतन लिमिट है पंद्रह हजार रुपये, जिसे कि बढ़ा करके इक्कीस हजार रुपये का नया वेतन लिमिट को लेकर भी यहाँ पर संकेत मिला है कि उसमें आपको साथ में मेडिकल लाभ और हायर पेंशन का भी लाभ मिलेगा पेंशन धारकों को। और वेतन लिमिट बढ़ाकर के सरकार जो वर्तमान में पंद्रह हजार रुपये की, जिससे कि बढ़ाकर के इक्कीस हजार प्लस डीए का वेतन लिमिट है वह यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। जिसमें यहाँ पर पेंशन भोगी ने साथ में मेडिकल की सुविधा को लेकर भी मांग की थी कि यहाँ पर मेडिकल की सुविधा का लाभ भी पेंशन भोगी उनको दिया जाए और साथ में जिन पेंशन भोगी ने उच्च योगदान दिया तो उच्च योगदान के अनुसार उनको भी यहाँ पर साथ में फायदा मिले। तो यहाँ पर EPS 95 pension भोगी उनके लिए यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। तो आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखते रहिएगा। EPS 95 pension धारकों को सरकार ने यहाँ पर दीपावली का बहुत बड़ा तोहफा दिया। दो महीने की सैलरी के बराबर आपके बोनस भी खातों में यहाँ पर ट्रांसफर करना सरकार ने यहाँ पर ऐलान अब होने वाला है। आपके पेंशन के बोनस के साथ यहाँ पर आपका मिनिमम पेंशन को लेकर भी सरकार बहुत बड़ा कदम उठा सकती है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसी जानकारी मिल रही है कि यहाँ पर आपका मेडिकल का सुविधा को लेकर भी पेंशन भोगी ने कहा था कि जो बूढ़ा रिटायरमेंट जो कर्मचारी होता है उसके पास कमाई का ज़रिया एकमात्र पेंशन होती है, जो कि वर्तमान में एक हज़ार रुपये की पेंशन मिलती है। उनसे वो अपना भोजन है, आवश्यक वस्त्र है, कपड़े हैं वगैरह कुछ भी करे तो यहाँ पर एक हज़ार रुपये की पेंशन से उनका महीने भर का गुजारा करना वर्तमान में देखे तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर पेंशन भोगी है उनकी मिनिमम पेंशन को बढ़ा करके पेंशन भोगी ने सात हज़ार पाँच सौ रुपये करने को लेकर सरकार सामने डिमांड रखी थी और ये डिमांड पेंशन भोगी पिछले सात आठ साल से करे और संघर्ष भी पेंशन भोगी का जारी था। तो वैसे जुलाई का जो विरोध प्रदर्शन हुआ था उसके बाद यहाँ पर पेंशन भोगी को सरकार ने आश्वासन दिया कि सरकार पेंशन भोगी के लिए आवश्यक कदम उठाएगी। तो उसके बाद यहाँ पर पेंशन को लेकर आवश्यक कदम उठाने को लेकर सरकार से इस तरह के भी संकेत मिले कि सरकार यहाँ पर महत्वपूर्ण बदलाव को लेकर यहाँ पर तैयारी कर रही है और दिवाली पर आपको ये बहुत बड़ा सौगात मिलेगा। तो यहाँ पर वेतन लिमिट का पच्चीस हज़ार रुपये के नए यानी कि लिमिट को लेकर भी अपडेट मिला है कि केंद्र सरकार सामाजिक सुरक्षा कवरेज बनाने के लिए कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO का वेतन लिमिट है उसमें यहाँ पर बदलाव की तैयारी कर रही है, जो कि नया वेतन लिमिट है आपका अब कितना लागू होगा, इक्कीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये या फिर बीस हज़ार रुपये। तो सरकार ईपीएफ में न्यूनतम पेंशन को मौजूदा एक हज़ार रुपये से बढ़ा सकती है। रिटायरमेंट के समय पेंशन फंड से अधिक यहाँ पर आप जो यानी कि पेंशन का लाभ उठा पाएंगे, जैसा कि अधिक योगदान करके। तो यहाँ पर सरकार के द्वारा जो EPFO का पोर्टल और पेंशन धारक के उनके पेंशन के बदलाव को लेकर यहाँ पर पूरी तैयारी की जा रही है। उम्मीद की जा रही है कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार सरकार यहाँ पर आपको बहुत बड़ा तोहफा दे सकती है, जैसे कि सरकार ने यहाँ पर कुछ EPFO पोर्टल और कुछ नियमों को लेकर भी यहाँ पर बदलाव किया, जैसे कि शादी, इलाज, बच्चों की पढ़ाई के लिए आवश्यक आपको पैसों की अर्जेंट जरूरत है तो पीएफ से आप निकासी कर सकते हैं एक लाख रुपए की। तो ये पहले पचास हज़ार रुपये का लिमिट था, लेकिन अब इस लिमिट को भी बढ़ा दिया है। और साथ में जैसे कि EPFO का पोर्टल है उसमें ये कुछ अहम बदलाव और आसान इंटरफेस बनाने के लिए सरकार के द्वारा और EPFO के द्वारा यहाँ पर तैयारी जारी है। और साथ में पेंशन को लेकर भी आश्वासन जो पेंशन बुक को मिला है उसके बाद सरकार ने यहाँ पर तैयारी शुरू कर दी है। पेंशन की राशि में हो सकता है बड़ा बदलाव। श्रम रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया ने अधिकारियों को सुझाव दिया है कि रिटायरमेंट के समय निकासी के नियमों को लचीला बनाया जाए ताकि सब्सक्राइबर उनको बेहतर वित्तीय प्लानिंग कर सके और पेंशन के रूप में उन्हें सालाना मिलने वाली राशि उसमें बदलाव कर सके। निर्माण श्रमिक के नाम पर राज्यों द्वारा एकत्रित किया जाने वाला फंड ऐसे ही पड़ा रहता है, तो मंत्रालय उस फंड को खंगालने पर विचार कर रहे हैं। राज्यों के पास करीबन बात करें तो पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का यहाँ पर फंड है, जिसका इस्तेमाल पीएफ कॉर्पस के साथ ही पेंशन के लिए भी किया जा सके। तो साथ में वेतन लिमिट को लेकर भी सरकार का यहाँ पर तैयारी की जा रही है कि वेतन लिमिट भी आपको साल 2024 में नया देखने को मिल सकता है। सरकार साल 2024 की शुरुआत में EPFO के अधिकतम वेतन सीमा भी बढ़ा सकती है, उसको लेकर यहाँ पर तैयारी जारी है। लेकिन उम्मीद अभी दीपावली पर की जा रही है कि सरकार दीपावली पर पेंशन भोगी उनको शानदार सौगात दे सकती है। और इसको लेकर जो श्रम मंत्रालय से संकेत मिला उसके अनुसार अनुमान भी लगाया जा रहा है और मीडिया रिपोर्ट के अनुसार भी अपडेट मिली कि वेतन लिमिट बीस, इक्कीस या पच्चीस हजार रुपये इसको लेकर पेंशन भोगी ने डिमांड की है और प्रस्ताव के अंदर वेतन लिमिट इक्कीस हजार रुपये करने को लेकर पेंशन भोगी ने कहा था और उसको लेकर यहाँ पर तैयारी भी जारी है। ऐसे भी यहाँ पर अपडेट मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिली है। तो ईएसआईसी के लिए वेतन सीमा दो हजार यहाँ पर सत्रह से इक्कीस हजार रुपये का वेतन लिमिट है और उससे अब बढ़ा करके पेंशन भोगी है ईपीएस के उनके लिए भी वेतन लिमिट बढ़ा करके पच्चीस हजार रुपये करने को लेकर यहाँ पर सरकार विचार कर रही है। वेतन सीमा में बढ़ोतरी से एक करोड़ अतिरिक्त कर्मचारी भी EPFO और ईएसआईसी के दायरे में आ सकेंगे, वो भी इसका फायदा उठा पाएंगे। तो नियोक्ता द्वारा योगदान किया जाता है जो कि आपका पेंशन होता है सौ परसेंट में से उनसत्तर पॉइंट चार परसेंट ईपीएस में कुल योगदान का आठ पॉइंट तैंतीस फीसदी होता है। वही बात करें तीस पॉइंट पाँच यानी कि जो ईपीएफ में तीन पॉइंट छह सात फीसदी का आपका योगदान होता है। तो यदि EPFO मूल वेतन की लिमिट है पंद्रह हज़ार पीछे से की बढ़ा देता है तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छा पेंशन का फायदा मिलेगा। वर्तमान में बात करें तो आपका बारह सौ पचास रुपये का योगदान होता है और यहाँ पर देखा जाए तो सत्रह सौ उनचास रुपये का अगर योगदान होगा, वेतन लिमिट बढ़ करके इक्कीस हज़ार रुपये होता है या फिर पच्चीस हज़ार रुपये होता है। तो इससे भी अधिक अगर इक्कीस हज़ार रुपये का वेतन लिमिट को सरकार मंजूरी देती है तो भी सत्रह सौ उनचास रुपये का आपका योगदान होगा। इस योगदान के अनुसार आपका रिटायरमेंट फंड और ब्याज भी अधिक होगा तो पेंशन भी आपको रिटायरमेंट के बाद अधिक मिलना हैं। तो इसको लेकर यहाँ पर विचार भी किया जा रहा है। तो पेंशन कवरेज का दायरा बढ़ेगा तो पेंशन भोगी उनको मिलेगा बहुत बड़ा तोहफा। EPFO के नियमों के अनुसार अगर किसी कर्मचारी का मूल वेतन वर्तमान में पंद्रह हजार रुपये से अधिक है तो वो ईपीएस में शामिल नहीं हो सकते हैं। भले ही वो ईपीएस जो यहाँ पर पेंशन का फायदा नहीं उठा सकते हैं लेकिन ईपीएफ योजना से जुड़ सकते हैं। वो ईपीएस पेंशन का लाभ नहीं उठा पा सकते हैं लेकिन जो ईपीएफ है उसमें जुड़ सकते हैं। अगर वो EPFO के लिए वेतन सीमा पंद्रह हजार रुपये से बढ़ा करके पच्चीस हजार रुपये की जाती है तो ऐसे कर्मचारी भी EPS 95 pension योजना से जुड़ सकेंगे, वो भी इसका लाभ उठा पाएंगे। तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के अंदर और सरकार के द्वारा अब इसको लेकर यहाँ पर तैयारी जोरों पर है। प्रस्ताव पेंशन का था वित्त मंत्रालय के अंदर, वो भी अब अंतिम चरण में। अब उम्मीद की जा रही कि दीपावली पर आपको अब गुड न्यूज देखने को मिलने वाली। दीपावली को कुछ दो दिन ही बचे हैं तो यहाँ पर सरकार आपको बहुत बड़ा तोहफा देने की तैयारी कर रही है, उसको लेकर ऐलान भी हो सकता है। तो रिटायरमेंट के बाद पेंशन भी आप अच्छा बेहतर पा पाएंगे। यहाँ पर जो वेतन लिमिट बढ़ेगा तो अधिकांश राज्यों में न्यूनतम वेतन की लिमिट अभी अठारह हजार रुपये से लेकर के पच्चीस हजार रुपये के बीच में प्रति माह के हिसाब से आप योगदान करते हैं। तो यहाँ पर सरकार अब सभी राज्यों के अंदर भी इसे लागू करने को लेकर मांग बनी हुई है और उसको लेकर आवश्यक कदम भी उठा सकती है और आश्वासन दिया कि सरकार पेंशन भोगी उनके प्रति संवेदनशील है और आवश्यक कदम उठाएगी। तो यहाँ पर बोनस और पेंशन का भी सौगात आपको जल्द देखने को मिलने वाला है।